कि नमस्कार दोस्तों इसके सब्सक्राइब में आपको स्वागत है मैं नीड़े शुगला आपके लिए प्रॉफिट लाउस टॉपिक लेकर आया हूं इसमें आपको शौर्ट प्रिक्स पताऊंगा यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्रिप्रियो को लाइक करें अपने वस्तों को 240 रुपए में बेचने पर इसी व्यक्ति को 10% की हा नहीं होती है तो वहाँ उसे किस मूल पर बेचे कि उसको 20% का लाव हो तो दोस्तों इस कुश्चन को हम फॉर्मूले से नहीं एक ट्रिक के दौरा करेंगे देखे कैसे करना है वह जब वस्तों को 240 रुपए मे कि दो सो चालिस रुपए में तो दोस्तों यहां से वन परसेंट और कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा दो सो चालिस बटे नव्य हो जाएगा तो कह रहा है कि जब उसको 20% का फागर देना है तो उसे कितने में बेचना है तो इसको कर दीजिए एक सो बीस परसेंट आप कॉस्पाइस कर दीजिए कि इसको निकाली 120 परसेंट आप कॉस्पाइस करने के लिए 120 से मल्टिप्लाइ कर देंगे तो एक जीरो यहां से कैंसिल हो गया इन तीन तीन नो तीन जब को बारा यहां चार आ गया और यहां प्रसपाइगा तो यहां अस्ति आ जाएगा तो अस्ति इंटू चार कितना एक बस्तू को 480 रुपाय में बेचने पर किसी व्यक्ति को 20% की हान ही होती है तो वह उस बस्तू को कितने मुल्ट पर बेचे कि उसे 20% का लाव हो इस कुश्चन को स्वाव करना है तो इस कुश्चन को भी दोस्तों हम उसी कॉंसर स्वाव करेंगे यानि कि जब वो 480 रु आफ कॉस्ट प्राइज हो जाएगा 480 रुपाय तो वन परसंट आफ सीपी कितना हो जाएगा चार सो असी बटे असी हो जाएगा तो अगर हमको निकालना है 20% का लाव जानी की 120 परसंट आफ सीपी निकाल लेते हैं तो यह एंसर हो जाएगा 120 से मिल्टिप्लाई कर दीजि तो यह जिससे 0 से 0 कैंसिल हो गया चार से काटेंगे दो आएगा यहां तीन आएगा पिर यह हो जाएगा 240 तो 240 इंटू 3 कितना होता है 720 तो यानि कि वह 720 रुपाय में अगर वस्टू को बेचता है तो उसको 20% का लाव होगा इस पकार से अंसर सीच रही है एक वस्टू को 178 रुपाय में बेचने पर 11% की हान ही होती है तो उससे किस मूल ने पर बेचे कि उस 11% का लाव हो तो इस कुश्चन को भी सेम कॉंसर्प्स से सौल करें दोस्तू 178 रुपाय में बेचने पर 11% की हान ही होती है यानि 89% of cost price हो रहा है 178 रुपाय है तो 1% of cost price क्या हो जाएगा 178 बढ़के 89 तो कह रहा है कि 11% का लाव लेने के लिए कितने रुपाय में हम उस स्वान को बेचे 11% का लाव लेने के मतलब हो गया है 111% of cost price तो यह हो जाएगा 178 अपान 89 इंटू 111 अब अगर इसको काटेंगे तो 89 बढ़के 89 बढ़के 178 तो 111 में 2 से मल्टिपलाई करेंगे तो आ जाएगा 222 यानि कि उस वस्तू को अगर 222 रुपाय में बेचा जाए तो 11% का लाव होगा तो रंसर कि एक व्यक्ति ने एक घोड़ा तथा एक गाड़ी 20,000 रुपाय में खरीड़ा बाब ने उसने घोड़े को 20% लाव तथा गारी को उसने 10% हान पर बेज दिया इस प्रकार उसे कुल साथे पर दो प्रिसर का लाव हुआ तो घोड़े का क्रैमूल क्या था यह कुशन साथ करना है दोस्तों सबसे पहले क्या करें नहीं माना घोड़े का क्रैमूल लिए एक्स रुपाय था तो गारी का क्रैमूल लिए कितना हो जाएगा गारी का हो जाएगा 20,000 है माननस एक्स रुपाय होजाएगा गारी करैमूल हो जाएगा अब कहरा घोड़े को उसने 20% लाउप पे वेचा यानि 1-20 अपन है और गारी को उसने दस पर सथर आणी पर बेचा तो गारी को उसने दस पर सथर आ रह आनि 90% आफ 20,000 minus x हो जाए बुस्तो आज इस total transaction पर इसको 2% का फायदा हो रहा है यानि 102 upon 100 of 20,000 हो जाएगा अब यहाँ सब के denominator में 100 है तो इसको हम हटा सकते हैं आज इसको solve करेंगे परदर 120 x plus 90 into 20,000 minus 90 x is equal to 102 into 20,000 अब यहाँ पर दिख रहा है 120 x और यहाँ minus 90 x तो ही हो जाएगा 30 x जाएगा और इस वाले time को उधर ले जाएगे तो क्या हो जाएगा 102 into 20,000 minus 90 into 20,000 तो यहाँ से 20,000 common आ रहा है 30 x is equal to 20,000 into 102 minus 90 आ रहा है तो यहाँ से 0 कैसे हो रहा है कार देंगे 3 x is equal to 2,000 into 12 आ रहा है तो यह यहाँ से कटेगा तो यह 4 जाएगा 4 into 2,000 कितना हो जाएगा 8,000 रुपीस तो यहाँ से x की वालू आ गई आग यह रुपए यह नहीं कि उस तो घोड़ा रुपए में खरीदा होगा इस प्रकार से option 3 सहीर A ने B को 48 रुपए में एक भोड़ा बेचा जिस पर उसे 20% की हानी हुई B ने उसे C को इतनी कीमत पर बेचा कि A को 15% का लाव हुआ तो B को कितना अभिलाव हुआ यह निकालना है हम दोस्तों तो सबसे पहले A ने B को कितने में बेचा है 4800 रुपीज में बेचा है यानि B का cost price क्या हो गया 4800 रुपीज हो गया अब दोस्तों यहाँ पे इस ट्राजेक्शन में 20% का लाउस हो रहा है यानि कि 80% of cost price of A is equal to 4800 रहा है यानि कि A की खरीद का 80% 48% है 4800 है तो 1% of CP क्या हो जाएगा 4800 रुपीज हो जाएगा तो 100% of CP निकालेंगे गर तो कितना हो जाएगा 100 से multiply कर देंगे इसको जब हम solve करेंगे तो यह आएगा 6000 6000 रुपीज यानि कि घोड़ा जो है A ने 6000 रुपार में खरीदा होगा अब question में बोल रहा है कि B ने घोड़े को C को बेचा इस प्रकार बेचा कि A को 15% का फाइदा हुआ तो 15% का फाइदा हमेशा कॉस परसेंट पर कॉस परसेंट पर निकालते है तो A कॉस पर 6,000 है इस पर 15% का फाइदा हुआ तो क्या आ जाएगा 115 बटे 100 गुले 60 6000 तो यह आ जाएगा हमारा इसको solve करेंगे 10 यहां आ गया 363 6900 आ जाएगी 6900 रुपीज आ गया B ने जब C को बेचा यानि B का selling price आ गया 6900 तो B का profit निकालना है profit of B निकालना है उनको selling price कितना है 6900 और खरीदा कितने था 400 रुपए में खरीदा था इसने तो घटा देंगे तो यह आ जाएगा 2100 रुपए तो 2100 रुपए का फाइदा जो है B को होगा तो यहां से option D करेक्ट है जेर लाग रुपए मूली का एक मकान X दौरह Y को 5% लाग पर बेचा जाता है Y उस मकान को वापस X को 2% हान पर बेच देता है इस पूरे सौर्दे में कैस्टिपी रही होगी यह निकालना है तो सबसे पहले दोस्तों X का जो selling price of X होगा वह हो जाएगा cost price of Y और कितना है X जो है 5% पाइदे पर Y को बेच रहा है इसका मतलब हो गया 105 बटे 100 इंटू डेल लग तो दोस्तों इसका solve करते हैं तो यह आएगा यह आ रहा है 1,57,500 रुपया रहा है कि क्या रहा है selling price of X X ने Y को कितने में बेचा और Y ने X से कितने में खरीदा 1,57,000 रुपया अब कहरा है कि वापेश Y ने X को मकान वापेश दिया 2% हानी पे यानि selling price of Y is equal to हो रहा है cost price of X कितना हो रहा है 2% हानी पे 98 अपान 100 इंटू 1,57,500 यह दो 0 कैंसिल हो जाएंगे 98 अब 98 को में लिख सकते है 100-2 1575 तो यह आ जाएगा 1575 दाश्ट में 00 हो जाएगा और इसको 2 से multiply करेंगे कितना हो जाएगा 2,5,10 2,5,10 21 इसको घटा दे तो 0,5,3,4,5 यह यह एक लाग चबवन अजार 500 रुपए में मकाम बेचा तो दाइ को और यहसी से खरीडा कितने में है 1,54,355 रुपए में खरीद लिया है यानि की साफ देख लाए ऐकस को खायदा हो रहा है इसको निखाल लेते हैं 0 5 1 3 3,250 रुपए का फायदा होगा सब्सक्राइब जइवाए यह ग्रण यदि एक रुपए में चार की दर्स से केले खरीदे जाएं और एक रुपए में कितने केले वेचे गाया है कि 33. szahी एक बड़ी 3 पूछ तो कोशन यो बोला है कि एक रुपए में चार रूपए हो जाएगा अब कहा रहा है कि केले इस प्रकार से बेचे गए कि 33 में Karma का फाइदा हुआ तो एक केले के सयलिंग पराइस निकालना हो तो क्या हो जाएगा 100 प्लस 33 सही एक बड़े 3 परसेंट आप एक के लिए का क्रेव मूल कितना है एक बड़े 4 है तो 33 सही एक बड़े 3 कौन के लिख सकते हैं इसको फर्दर सॉल करेंगे तो यह हो जाएगा 400 अपान हंडर इन्टु वन अपान 3 इन्टु वन अपान 4 हो जाएगा तो अगर हम इसको सॉल करेंगे तो दोनों जीरू कर जाएंगे 8 यहां से 4 एक बड़े 3 क्रीव यानि दिन पर इक बड़े 3 रूपय में अचंजन में या सकते है तो यह से औपशण सीत करेंट होगा महें 42.50 रुपए के 5 सेव की डर्ष से 60 सेव बेजकर 20 परसंड का लाब कमाता है तो सेव को किस मूल लागत पर उसने खरीडा होगा तो देखिए सबसे पहली बात एक सेव का मूल निकाल लेते हैं 5 सेव का मूल है पांच सेव का मूल है 42.5 रुपीज है तो एक सेव का मूल कितना हो जाएगा 42.50 पॉइब और वह 60 सेव बेच रहा है तो 60 सेव उसने बेचे तो कितने बेचे 42.5 पॉइब पॉइब इंटू 60 तो यह आ जाएगा 510 रुपए यानि कि वह साथ से 510 रुपए में बेच रहा है और इस पर वह 20 परशन का फायदा कमा रहा है यानि कि 120 परशेंट आफ कॉस्ट प्राइज इस इकल हो जाएगा 510 रुपए तो यहां से 1 परसेंट 1% of cost wise कितना हो जाएगा 510 बटे 120 हो जाएगा तो 100% of cost wise कितना हो जाएगा 510 बटे 120 into 100 हो जाएगा अब यहां से 1 0 कट गया, 1 0 कट गया इसको काटेंगे 3 से तो यहां 17 आएगा यहां आएगा 4 तो यह आ रहा है सत्तरा सव बटे 4 आ रहा है तो 4 से डिवाइड कर दिए तो यह आएगा 4.16 यहां 1 बज गया यहां 0 उतारेंगे तो यह 4 बनी 8 और 2 बचा फिर 0 उतारेंगे 4 पंजे 20 तो इसका अंसर आ रहा है 425 रुपए में उसने सेफ खरीदे होंगे तो आप्शन डी सही है रहने बाद दोस्तों अजो आप्शन भड़ लो आपा झाल गुक्त बड़ में ओपांगे जी बयरह नएफ़ सिरेकल 16 अभरी दोस्तों में बाद Cand